नमस्कार, TPV News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अखिल जांगिड़। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर। बारां जिले के अंता पुलिस ने तीन साल पहले बहन के साथ दुष्कर्म के मामले में फरार चल रहे आरोपी को गिरफ्तार किया है। तीन वर्ष पहले दोनों भाइयों ने अपनी बहन के साथ दुष्कर्म कर रिश्तों को शर्मसार करने वाली घटना को अंजाम दिया था, जिसमें एक भाई को अंता पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन दूसरा भाई फरार था, जिसको पुलिस ने कोटा से गिरफ्तार किया है। भीलवाड़ा शहर के श्री गेस्ट हाउस चौराहे पर सीवरेज काम के चलते पाइपलाइन के टूट जाने से लाखों लीटर पानी सड़क पर व्यर्थ बहता रहा। बता दें कि सीवरेज लाइन बिछाने के लिए खुदाई के दौरान श्री गेस्ट हाउस चौराहे पर पाइपलाइन टूट गई। इससे सड़क पर खोदे गए गड्ढे में पानी भी भर गया। वहीं क्षेत्र की दुकानों के सामने खुदाई होने से दुकानदार भी परेशान है। Jhunjhunu के चिड़ावा उपखंड के जोड़िया गांव में रामनवमी के अवसर पर बालाजी मंदिर में विशाल मेला लगा। दो साल बाद आयोजित हुए मेले में श्रद्धालुओं का सुबह से ही पहुंचने का सिलसिला जारी रहा। बता दें कि पुलिस प्रशासन की ओर से भी मेले में सुरक्षा के पुख्ता बंदोबस्त किए गए। वहीं मेला कमेटी की ओर से दर्शनों के लिए बलिया लगाकर लाइनें बनाई गई हैं ताकि किसी तरह की अव्यवस्था नहीं हो। बहरोड़ उपखंड के बिटेड़ा गांव में स्थित बाबा खेतानाथ महिला विद्यापीठ परिसर में निर्मित सेठ बंसीधर गुप्ता महिला छात्रावास का लोकार्पण किया गया। विद्यापीठ संयोजक डॉक्टर करण सिंह यादव ने बताया कि अलवर सांसद महंत बालकनाथ योगी की अध्यक्षता में मुख्य अतिथि केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र सिंह यादव की उपस्थिति में 18 कमरों के छात्रावास का फीता काटकर लोकार्पण किया गया। मुख्य अतिथि ने अपने उद्बोधन में कहा कि राठ क्षेत्र तपस्वी और संतों की तपोभूमि है और शिक्षा में अग्रणी क्षेत्र है। Jhunjhunu के पिलानी कस्बे में एक और चोरी का मामला सामने आया है। चोरी की ताजा वारदात विद्या विहार नगर पालिका के वार्ड नंबर चार में हुई। ज्ञान विहार हरिनगर कॉलोनी निवासी रामनिवास ने रिपोर्ट दर्ज करवाई है कि रात को घर के मुख्य दरवाजे पर ताला लगाकर वे ऊपर सोने चले गए थे। पीछे से चोरों ने ताला तोड़कर एक सोने का मंगलसूत्र, तीन सोने की अंगूठियां, तीन चांदी की पाजेब और पांच से छह हजार रुपए नगद चोरी कर ले गए। चोरी की सूचना के बाद पिलानी पुलिस मौके पर पहुंची और मौका मुआयना किया और पीड़ित की रिपोर्ट के बाद मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। धौलपुर के बाड़ी कस्बे में हर वर्ष की तरह इस साल भी भगवान राम की शोभा यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा में सैकड़ों की संख्या में लोग भगवा ध्वज के साथ यात्रा में शामिल हुए। रामनवमी शोभा यात्रा परशुराम धर्मशाला से निकलकर महाराज बाग होते हुए हॉस्पिटल रोड इस्लामी मदरसा होते हुए परशुराम धर्मशाला पर समाप्त हुई। इस यात्रा में मुस्लिम समाज बाड़ी ने मदरसा चौराहे पर स्वागत किया।
आज हमारे हिंदू भाइयों द्वारा शोभा यात्रा निकाली गई, जिसका मुस्लिम समाज के लोगों ने बाड़ी में स्वागत किया, पानी व ठंडा पिलाकर और भाईचारे को कायम रखा। इस तरीके से बहुत पहले से हिंदू मुस्लिम एकता जिंदा रही है बाड़ी के अंदर। ऐसे ही आगे भी हिंदू मुस्लिम एकता भाईचारा हमेशा जिंदा रहेगा और हम सब हमेशा भाई भाई की तरह ही बाड़ी के अंदर जिंदा रहेंगे।
राम जन्म उत्सव के ऊपर ये रैली निकली थी तो मुस्लिम समाज ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है और गुलाबों के फूलों से तथा पेयजल से, ठंडे पेयजल से अच्छा स्वागत किया है। इससे भारत में ही पूरा एक इतिहास बनेगा कि हिंदू मुस्लिम वास्तव में भाईचारे की तरह रहते हैं और नज़ीर देखें तो बाड़ी में देखें, ऐसा ही इतिहास पहले से रचा हुआ आया है कि यहाँ के जो हिंदू मुस्लिम हैं वो भाई के बतौर रहते हैं, हर प्रोग्राम में एक दूसरे के शरीक होते हैं।
माण्डल कस्बे में रामनवमी पर स्थित नीलकंठ महादेव मंदिर से महंत दीपक पुरी के नेतृत्व में अखाड़ा निकाला गया, जिसमें महावीर व्यायामशाला के पहलवानों सहित विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के सभी कार्यकर्ताओं ने अखाड़ा प्रदर्शन किया। अखाड़ा प्रदर्शन में लाठी, कलाबाजी, मोगरी, चक्री सहित पहलवानों ने हैरत अंगेज करतब दिखाए, जिन्हें देखकर देखने वाले दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर हो गए। कोटपुतली कस्बे के बसंत प्रभु आदर्श विद्या मंदिर में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बता दें कि रिवाला धाम के महंत गणेश आनंद महाराज सहित अनेक साधु संतों के सानिध्य में कार्यक्रम का आयोजन हुआ। साथ ही शोभा यात्रा भी निकाली गई। शोभा यात्रा बसंत प्रभु आदर्श विद्या मंदिर से प्रारंभ होकर कोटपुतली कस्बे के प्रमुख मार्गों से होती हुई विद्यालय परिसर में पहुंची। कोटपुतली के मुस्लिम समाज के लोगों ने विभिन्न स्थानों पर शोभा यात्रा पर पुष्प वर्षा की और एक दूसरे को रामनवमी की बधाई दी। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV News. नमस्कार।